इस वीडियो में हम आपको बताएंगे फेस शेप के बारे में, क्योंकि जब आपको फेस शेप पता होगा तो आप contouring कर सकते हैं। क्योंकि अपने शेप के अकॉर्डिंग contouring करना चाहते हैं तो आप मेरी वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि आपको पता चलेगा कि आपका फेस टाइप क्या है और उस पर कैसे contouring की जाती है। तो मेक श्योर कि आप मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Follow me on Instagram for some amazing updates. तो let get started. This is me Ambreen Kashif. I hope you are doing well. Face type वैसे तो आठ नौ टाइप के होते हैं, मगर यूजुअली जो होते हैं फोर टाइप के होते हैं, square, heart, round and oval. मैं आपको वन बाय वन तमाम फेसेस की contouring करना सिखाऊंगी, बट इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि फेस contouring square face की कैसे करते हैं और स्क्वायर फेस के पे हम highlighting कैसे करते हैं। जस्ट जो मुझे मॉडल मिली हैं वो हैं जिया भट्ट, और इनका फेस आप देखिए कि स्क्वायर फेस जितना लंबाई में होता है उतना ही चौड़ाई में होता है। इसकी आपको एग्जांपल जो मशहूर एक्ट्रेस करीना कपूर का जो फेस है वो स्क्वायर है। तो चले मैं आपको बताती हूँ कि स्क्वायर फेस की contouring कैसे कर सकते हैं। आपको दिख रहा होगा मेरे मॉडल का चेहरा काफ़ी चबी है और जो पूरा स्क्वायर शेप में है। तो contouring kit के लिए मैं ले रही हूँ Christine की contouring kit, और अब मैं इनकी जो लाइन को कंट्रोल करूँगी। जस्ट लाइक this आपको पिक्चर में दिख रहा होगा, क्योंकि स्क्वायर फेस जो होता है जितना लंबाई में होता है उतना ही चौड़ाई में होता है, तो उसे हमें साइड से कम दिखाने के लिए इनकी जो लाइन को कंट्रोल करना पड़ेगा, जो कि बोथ साइड के हम इनकी जो लाइन को कंट्रोल कर देंगे। उसके बाद हम इनके जो चिन लाइन है उससे कंट्रोल करेंगे। तो हम एयर टू माउथ तक हम इनकी contouring लेके आएंगे ताकि इनके जो जो एक फेस का एक कट इनहेंस हो जाए। फिर जो आपको दिख रहा होगा कि हमें इनके माउथ जो forehead area sorry forehead area को भी हमें कंट्रोल करना है। बिल्कुल सेम एज it is इस साइड भी हम सेम ऐसी ही contouring कर लेंगे, फोरहेड एरिया और इनके जो ये एरिया, उसके अलावा हम इनका चिन जो हमारा जो लाइन है उसे हमें कंट्रोल करेंगे। तो देखिए इस साइड का एरिया जो हमने कंट्रोल किया है उसे देखिए, और जो इस साइड जो हमने कंट्रोल नहीं किया उसको कितना डिफरेंस है। तो चलें इस साइड भी हम इसे कंट्रोल कर लेते हैं। Contouring के साथ साथ मैं आपको बताऊंगी कि contouring करने के बाद कौन कौन से एरिया को हमें हाईलाइट करना है, क्योंकि contouring कंप्लीट ही जब होती है जब हमें कंट्रोल और हाईलाइट दोनों पता हो कि कहाँ से हमें इसे कंट्रोल करना है और कौन कौन से एरिया को हमें हाईलाइट करना है। तो जस्ट हमने जिस इस टाइप जो हमने कंट्रोल किया था, हम दूसरी साइड भी सेम कंट्रोल कर लेंगे। पहले चिन को जो जॉ लाइन है उसे और इनके जो हमें फोरहेड वाला एरिया है उसे भी कंट्रोल कर लेंगे। फिर मैं आपको बताती हूँ कि अब इनके कंट्रोल करने के बाद हमें किस किस एरिया को इन्हें हाईलाइट करना है। नोज़ से भी कंट्रोल कर लेंगे। नोज़ contouring भी इनकी बहुत मतलब मैं ज़्यादा हार्श नहीं कर रही हूँ, बिल्कुल बिल्कुल लाइट सी contouring कर रही हूँ उनकी नोज़ की।
नोज़ contouring करने के बाद देखिए इनकी फेस की contouring आपके सामने है, कितनी ज़बरदस्त तरीके से इनका फेस कंटूर हो गया है। बोथ साइड मैंने कंटूर कर दिया। अब मैं आपको बताऊंगी कि अब कौन कौन से एरिया को इसने हाईलाइट करना है। हाईलाइट करने के लिए मैं कंसीलर यूज़ कर रही हूँ, miss Rose का कंसीलर। तो देखें दोनों side under eyes area, mouth के पास वाला एरिया और चिन का एरिया। देखें इस साइड के भी अंडर आइज़ एरिया और सेंटर का, बिल्कुल सेंटर का जो एरिया है हमें उसे हाईलाइट करना है क्योंकि हमें इनके फेस को थोड़ा लंबा दिखाना है। तो हम जो सेंटर एरिया है उसे ही ज़्यादा highlighting पे तवज्जो देंगे। जितना भी स्क्वायर फेस आपका है, अगर आपका स्क्वायर फेस है तो आप highlighting पर सेंटर पे तवज्जो दें, सेंटर पार्ट अच्छे से आप हाईलाइट कर सकते हैं। लुक इन एरिया पे मैंने देखे कंसीलर लगा दिया है। अब हम इसकी ब्लेंडिंग कर देंगे। ब्लेंडिंग करने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि फेस पे कितना डिफरेंस आएगा, क्योंकि हम हमें जो जो एरिया हाईलाइट करना है और जो एरिया कंट्रोल करना है। देखिए जिसे हम इन्हेंस करना चाहते हैं, जो नुमाया हो उसे हम हाईलाइट करते हैं और जो हमें दबाना हो उसे हम कंट्रोल करते हैं। Contouring and highlight में डिफरेंस होना चाहिए। तो लुक आपके सामने फेस की कितनी ब्यूटीफुली कंट्रोल कर चुकी हूँ। अब हम ब्लश ऑन अप्लाई करते हैं। ब्लश ऑन अप्लाई करने के बाद मैं और आपको कंप्लीट लुक बताऊंगी। बोथ साइड में ब्लश ऑन अप्लाई कर रही हूँ। ये भी मैं आपको एक अलग से एक वीडियो में बताऊंगी कि कौन कौन से फेस पे किस टाइप से हम ब्लश ऑन अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि हर टाइप पे हम डिफरेंट तरीके से ब्लश ऑन अप्लाई करते हैं। तो उसकी वीडियो में मैं इंशाल्लाह आपको अलग से दिखाऊंगी। अब हम इनके फेस को कर लेंगे हाईलाइट। अच्छा, जब मैंने सिर्फ कंसीलर से हाईलाइट किया था, अब मैं इन पे पाउडर फॉर्म में हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि वो हाइलाइटर यूज़ करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो अब हम इनके फेस को भी हाईलाइट कर लेंगे सिलीज ब्यूटी के हाईलाइटर, हाईलाइटर नंबर वन से। देखें चिन एरिया, माउथ एरिया, इनका नोज़ एरिया और इनका जो फोरहेड का एरिया, सेंटर पार्ट पे जो हम इनके अच्छे से हाईलाइट करेंगे ताकि इनका फेस थोड़ा लंबाई में दिखे। तो highlighting भी बहुत मस्ट इंपॉर्टेंट होती है। अगर आपने कंटूर अच्छा किया है, हाईलाइट अच्छा एरिया में नहीं किया तो आपका फेस की contouring बिल्कुल फेल हो जाएगी। तो highlighting और contouring बहुत मस्ट है एक दूसरे के साथ कि हमें कौन सा एरिया हाईलाइट करना है और कौन सा एरिया कंट्रोल करना है। तो ये आपको मैं अभी अपनी मॉडल का कंप्लीट लुक बताऊंगी कि कंट्रोल करने के बाद और अच्छे से हाईलाइट करने के बाद इनका जो कंप्लीट लुक है वो है आपके सामने। अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आती हो तो एक कमेंट और एक लाइक तो बनता है ना। तो लुक कंप्लीट हो गया है मेरे मॉडल की highlighting एंड contouring. अब आपके सामने लेके आती हूँ अपने मॉडल का कंप्लीट लुक।
वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए। Makeup with ambreen के नाम से मेरा इंस्टाग्राम का पेज है। तो ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियोस और आपको हैक्स आपको वहाँ भी मिलेंगे। तो इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपको मैं दिखाऊंगी कि राउंड फेस पर कैसे contouring करते हैं। उसे देखने के लिए आपको सबसे पहले मेरे चैनल को तो करना पड़ेगा सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।